शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। लॉकडाउन के चलते जहां लोग अपने घरों में हैं, तो वहीं मनपा की ओर से सक्करदरा में फैले कूड़े कचरे की साफ सफाई की जा रही है। अब तक कई क्यूबिक मीटर कूड़ा कचरा निकाला गया है और भी बचा कूड़ा कचरा निकाला जा रहा है, जिससे आने वाले दिनों में सक्करदरा तालाब खुली सांस ले पाएगा। पेश है हमारे संवाददाता संजय मीरे की यह रिपोर्ट।
nagpur शहर में आधा दर्जनों से भी ज़्यादा तालाब है। ये वो तालाब है जो कभी-कभार स्वच्छ और सुंदरता से दिखाई देते थे, लेकिन जब से शहर के लोगों ने इसमें कचरा फेंकना शुरू किया, तब से लेकर अब तक शहर के अधिकांश तालाबों में हजारों क्यूबिक मीटर का कूड़ा कचरा मिट्टी जमा हो गई है। शहर की तालाब की साफ सफाई बहुत कमी होती थी, जिससे तालाब का सौंदर्य दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा था। INBCN news चैनल की ओर से शहर के अधिकांश तालाब का सौंदर्य खतरे से घिरा है तथा अपनी बदहाली पे आंसू बहा रहा है ये सक्करदरा तालाब, ऐसी कई खबरें चैनल के माध्यम से बताई गई थी, जिसके चलते मनपा प्रशासन द्वारा इस न्यूज़ पर गौर फरमाते हुए सक्करदरा तालाब की साफ सफाई बड़े पैमाने पर की जा रही है। ये INBCN news का ही इम्पैक्ट है। nagpur शहर के कुछ ऐसे तालाब है जिसका अभी भी सौंदर्यीकरण नहीं हुआ था, उन्हीं में से एक था सक्करदरा का ये तालाब। इस समय में हम ऐसे जगह है जहां से हम आप देख, देख सकते हैं कि ये वही सक्करदरा तालाब है जहां पे बड़े पैमाने पे कामकाज शुरू है और मनपा के जो कर्मी है वो लोग यहाँ पे साफ सफाई करते हुए दिखाई देते हैं। अ, कमल के कुछ फूल भी खिले हुए हैं, कुछ कीचड़ भी है, कुछ गंदगी भी है, छोटे बच्चे भी यहाँ पे दिखाई देते हैं। ऐसे में ये काफ़ी पुराना ये तालाब, भोसलेकालीन तालाब जिसे कहते हैं, उस तालाब की जिस प्रकार से बदहाली जो हुई थी, अब मनपा प्रशासन की ओर से इस ओर ध्यान दिया गया और तब कहीं यहाँ पे सुचारू ढंग से कामकाज चालू है। कई अब तक बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पे यहाँ पे जो कीचड़ था या मलबा था उसे निकालने का काम बदस्तूर जारी है और यही सबसे अच्छा काम मनपा प्रशासन की ओर से हो रहा है। nagpur के सक्करदरा तालाब से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहोड़ के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.